यूपे में कब आएगा भाईया जी का एक छत्र राज अखिले श्यादव कब बनेंगे मुख्य मंत्री भाईया जी का भाग्यों देख कब होगा पिता मुलायम की तरह कब छुएंगे राजनितिक शिखर योगी राज में कब आएगा भाईया जी का समय अखिले श्यादव पर सटेक भाविश्वानी करने वाले विश्यो विख्यात सुदर्शन चक्र जोतिश चारिय श्री संद बेतरा शोका जी ने आपके बार क्या भाविश्वानी की है देखे सिर्फ धर्म ज्यान पर नमस्कार धर्म ज्यान में एक बाफिर आप सबका स्वागत है हमेशा के तरह मैं कविता राना और मेरे साथ आज मौजूद है विश्य विख्यात सुदर्शन चक्र जोतिश चारिया श्री संद बेतरा शोका जी जिनकी हमेशा से समाज़ादी पार्टी के मुख्या अख्लेश यादव को लेकर की तमाम राज्रेतिक भाविश्वानिया अब तक सत्य सिद्ध साबित होती आई है सबसे पहले तो आपका स्वागत है नमस्कार मैं अपने दर्शुकों को बता दू साल 2017 के यूपी चुनाव में श्री संबितर अशोका जी नहीं यह भाविश्वानी कर दी ती कि अगर अखिलेश यादव अपने अपने पिता तुल्य यानि के चाचा श्रीपाल यादव के खिलाफ जाएंगे तो उनका नासिफ राजनितिक कर्या अंधकार में चला जाएगा बलकि उन्हें कई चुनोतियों का सामना भी करना पड़ेगा नतीजन हुआ भी श्रीपाल यादव की बगावत के चलते दो हजार नासिफ उन्हें 2017 को चुनाव हारना पड़ा इसके साथ 2019 में बहुजा समाज पार्टी का साथ भी यूपी की जनता ने नकार दिया अब 2022 का चुनाव है लेकिन इस बार दल्चस बात यह है कि पिता तुल्या चाचा यानि कि शिफपाल यादव इस बार अखलेश यादव के साथ हैं लेकिन उनकी छोटे बहु अपरना यादव समा यूपे के मुख्यमंति बन पाते हैं या नहीं आखिकर अब 2022 से अखलेश यादव का राजनतिक करियर क्या कहता है यूपे के भाहिया जी का राजनतिक करियर कैसा रहेगा अब आगे यहीं आज हम झानेंगे श्री सन्बितर शुपा जी से तो सर सबसे पहले तो यूपे के भाया जी के राजनेतिक सतारे आपको इस वक्त कैसे दिख रहे हैं देखिए अखली श्यादा जी का जो समय इस टाइम चल रहा है बहुत ही उत्तम चल रहा है वो जहां से भी लड़ेंगे जीतेंगे लेकिन वो जो है बड़ी सेफ सीट से जबत होगी इसमें तो कोई संशे नहीं है कि उनकी जीत में कोई भी किसी तरीके का कोई रोड़ा नजर आ रहा है क्योंकि इस समय जो है उनका समय जो है जैसे मैंने आपका बताया योगी आदित्यानाच जी का समय चल रहा है उनके सितारे जो बुलंदी पे हैं फिल हाल सबसे ही जाने चाहते हूं जैसे कि आपने का बहुत सेफ सीट से लड़ रहे हैं और हानना तो इंका नामुम्किन है उस सीट से लेकिन जैसे कि आप योगी आदितनाच जी के कुन्रे को देख भाविश्वानी कर चुके हैं धर्म ग्यान पे कि तक्रीबन 30 सालों तक आने व योगी आदितनाच जी मुख्य मंत्रे की भाविश्वानी हो चुकी है तो उसमें कोई संशे नहीं होना चाहिए तो तेफिनेटली तीस तक इनको ओपोजीशन में बैठना पड़ेगा सर आपने कहा था कि पिता तुल्यश चाचा का अपमान उन्हें भारी पड़ेगा और 2017 में दिखा भी आपकी भविश्वानी सत्य साबित हुई लेकिन अब चाचा साथ है लेकिन बहुरानी नहीं है मतलब परिवार की अन्बन हमेशा अखलेश यादव जी के साथ क्यों रह द्रफिपात योग में हुआ है व्यति पात योग में जसका जनम होता है वो उसका जो इनसिकता होती है वो कन्फरटेशन की होती है एहम बहुत होता है मेरे को मानिए जो मैं कह रहा हूँ वही ठीक आप गलत है ऐसा होता है और दूसरा जो है इनके स्टेम जो है केतू की महतरशा चल रहे है केतू इनके द्वादश बहाँ में और नीच का है उसमें इनका मंगल का अंतर चल रहा है और वर्षफल में इनका द्शम वाव में मंगल नीच राशी में होने के करम इनके लिए एक बहुत बड़ा सुझाव है यह जब भी मंच पे पोस्टे है एल्डरली जितने भी इनके जो है नेता है पिता और पिता तुल्य है उनके इनको अशिरवाद लेना बहुत जुरूरी है ना कि बुजर्ग इनके पैरों में पड़े और यह प्रफलित हूं इस चीज का यह ख्याल रखें दूसरा एल्डरली रिलेशन्स को सम्मान चाहिए होता है और व्यति पाथ योग में जो विक्ती प्वरियन योग में पैदा होता है उसका एगो बहुत बड़ा होता है और उसके एगो के अगेंस्ट कोई अगर कुछ बोल देता तो वो उसको पसंद नहीं करता हुआ वो आपके पिता हूँ या पिता तुल्य हूँ या आपके सीनियर्स हूँ तो ये इनकी कुंडली में एक छोटा सा दोश है और अभी इस इलक्षन में इनको वानी का नियंतरन बहुत रखना है कहीं पर भी ये विवती पाक, लड़ाई जगड़े वाली या कनफोर्टेशन वाली या किसी तरीके से वाद विवाद बढ़े समाज में किसी तरीके से जो है डिवाइड किया जाए ऐसा कोई भी वक्तव्य ना दें उस से इनको बहुत बड़ा नुक्सान होगा देखें ये मैंने उस समय भी 2017 में भी पहले प्री वांड कर दिया था पिता और पिता तुल्य जो भी इनके सीनियर्स है उनके सम्मान में कहीं पे भी किसी तरीके की कमी ना आए और 2017 में इनके पिता एवम चाचा से मतभेद के कारण सपा में डिविजन हुआ और राधर नी शिपाल यादव जी ने अपनी अलग पार्टी बना ली जिसका खामयाजा सपा को भुगतना पड़ा अब जो है फिर वही एदियाद इनको बरतनी हैं अगर पिता और पिता तुल्य जो इनके एल्डर जो है राजनीतिक नेता हैं राजनीती में इनके पार्टी के जो नेता हैं उनके संबान में इवन अपोजिशन में भी इनसे जो एल्डर हैं उम्र में एक्सपिरियेंस में उनके अगेंस्ट गलत वक्तवय या जूट ना बोले उसका बहुत बड़ा नुकसान होगा अपरना यादव के बारे में क्या कहेंगे अपरना यादव जी का सपा से जाना अखलेश यादव के लिए और पार्टी के लिए बहुत बड़ा नुकसान बहुत बड़ा च्छतिकारक है क्योंकि इनकी कुंडली में तश्मेश जो है मंगल भागे भाव में बैठा गया और अपरना यादव जी की राशी भी मेश है और मेश राशी का स्वामी जो है मंगल है अगर अपरना यादव छोड़के चली गई है सपा को तो उससे इनके भाग्य में कमी है अगर उनको किसी तरीके से मना लिया जाता ना जाने दिया जाता तो ज्यादा अच्छा था है हाला कि अभी अपणना यादव को कहना है कि उन्हें टिकेट की चाहा नहीं है लेकिन लोकों का कहना है कि टिकेट के वज़े से समाजवादी पार्टी से बाहार निकली है पिछली बार वो लखनू कैन सीट से हार गे थी दीता भूगोना जी से बीजेपी की दीते भूगोना लेकिन आपने कहा कि किसी तरह मना लिया जाना चाहेता लेकिन क्या लगता अपड़ना यादव की घर वाप से दिखती है आपको समझवादियों में देखे राजनीती को आप इस तरीके से समझेगा राजनीती एक वियपार है वियपार के लिए ओफिस का होना या फिर दुकान का होना बहुत जरूरी है अगर आपके पास दुकान नहीं है और आपके पास ओफिस नहीं है तो आप राजनीती में अगर सड़क पे कुछ बेच तो आपका कोई सम्मान नहीं है, तो जो भी निता किसी भी दल को छोड़ता है, तो उसको सिरफ ये नजर आता है कि अब यहां हमारी दुकान नहीं लग सकती, हमें जो है, सीट नहीं मिलेगी, सीट अगर बाई दे मिल भी गे, तो वो लोकेशन नहीं मिलेगी, वो मंतरी पद मिलेगा, तो वियपार में क्या होता है, आपको जहां आप वियपार कर रहे हैं, लोकेशन होना चाहिए, वहां आपको फाइदा होना चाहिए, तो आप बात समझ गी हूँ, उमीद करती हूँ कि मिरे दर्शक भी समझ चुकी होंगे, अब आप से बस जाते हैं तो ये भी ज लाडी माने जाते है. मैं आपसे जाना चाहते हूँ कि वह गद्व हो राजनेती के स्थर पर पहुंचे, क्या वहां तक उनके अले श्यादव पहुंच पाएंगे छू सकेंगे उस कद को ये बड़ा सवाल मुझे लगता है देखे बहुत बड़ा सवाल और उसके लिए जो है उनका जो उनकी जो कुंडली है उसका बहुत सूक्षम अध्धन करना होगा और अगर आप देखते हैं तो इनकी कुंडली में योग तो है इसकी कुंडली में तीन ग्राह उचके हो या नीचके हो तो एक राजयोग बनाता है लेकिन उसके लिए एफोर्ट लेबल जो है इनको कितना करना पड़ेगा और किन-किन चीजों का इनको परहेज करना पड़ेगा उसको अगर ये मध्या नजर रखकर आगे बढ़ते हैं तो आने वाले समय में ये जो है राजनीती में अच्छा प्रतिष्टा प्राप्त कर सकते हैं लेकिन जहां ये डेवेट हुए क्योंकि वेति-पात योग में आदमी जो है लड़ाई जगड़े को ज़्यादा अच्छा मानता पो उसके नेचर में इन-बिल्ट होता है तो अ प्रसिद्धी प्राप्त करना और डिवाइड करके एक वर्क को कि तुष्टी करन से आप का जो सफर है वो फिर बहुत लंबा हो जाता है जाते-जाते मुझे लगता है जो धर्मग्यां के दर्शिक भी आपसे जानना चाह रहे होंगे समाजवाधी पार्टी के खाते में इ सीटे हैं 47 सीटे ही इन्हें आप आई तो तब इनके पास कॉंग्रेस का साथ था राहुल गांधी का लेकिन इस बार अपने चाचा जी हैं इनके साथ और राज्य की तमाम शेत्रे पार्टिया भी समाजवाधी पार्टियों के साथ हैं RLD को ले लिजे क्या लगता है इस बा अगर आप जो बीजेपी के लिए या इंडिय के लिए भविशेवानी की है उन सीट्स को निकाल देते हैं तो वो सारी सीटें जो बचती हैं उसमें सारे दल आते हैं सेकेंड जो है जो रनर होगा उत्तर प्रदेश का वो होगी सपा समाजवाधी पर्टी तीसरे चोथे और पांचवे नमबर पे इवन कॉंग्रेश जो है नीचे से टॉप पे रहेगी कॉंग्रेश जो है सबसे कम सीट्स प्राप्ट करने जा रहे इस वार के उत्तर प्रदेश के चुनाव में बाकी जो छेत्री अदर हैं वो कहीं कॉंग्रेश से अच्छा प्रदर्शन करके अच्छी सीटे ले पाएंगे और अगर सारी पार्टिओं की गन्ना की जाये जिसमें बड़ा टाइम लगे गा लेकिन अख्छे अदव जी्य जो है ट्रिपल डिजिट्ट में तो होगे यह ट्रिपल डिजिट्र के बिलकुल आज पास हो यानिक यूदिगिस तो सक्षरी उर टिपल डिजिट्स में उनक और NDA की बनेगी चलिए सरकार बहुमत की बनेगी NDA की बनेगी लेकिन समाजवादी पार्टी टू डिजिट से थ्री डिजिट जरूर आ सकती है और इस बार श्री संबेतरा शोकर जी की ये भविश्वानी हमेशा से अखले शादव को लेकर तो सत्यसित साबित हुई है लेकि और मस्कार प्रए लेकिन से अखले शुड़ी लेकिन तो सावचार जय निदे टू भार इजिए निए लेकिन जुड़ी टू उमस्कार आ कार